नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का KarmVeer ICS में, जहां पर मैं मधु पूरी indianpolity को M.C.Q वाइज कवर करा रही हूं। आज का लेक्चर नंबर 42 है जो कि बेस्ड है द पार्लियामेंट पे। आप किसी भी Government Exam की तैयारी कर रहे हो, अगर indianpolity आपके सिलेबस में है तो ये पूरी की पूरी प्लेलिस्ट आप सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। आप इस पूरी की पूरी प्लेलिस्ट को कम से कम 3 से 4 बार जरूर देखें, जिससे कि जब आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठें और पॉलिटी के क्वेश्चंस को सॉल्व करें तो आपके लिए काफ़ी ईजी हो और आप अच्छे से सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर पाएँ। पॉलिटी सब्जेक्ट काफ़ी स्कोरिंग होता है, लेकिन उसके लिए आपको ज़रूरी है कि आप निरंतर रेगुलर उसका रिवीजन करते रहें और क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करते रहें। जिसलिए मैं आपको एडवाइस करती हूँ कि इस पूरी प्लेलिस्ट को 3 से 4 बार जरूर देखें। इसी उम्मीद के साथ चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। Question number first, how can the speaker of the Lok Sabha be removed? Lok Sabha अध्यक्ष को कैसे हटाया जा सकता है? आपके ऑप्शंस हैं A by a resolution of Lok Sabha passed by a two third majority of member present, उपस्थित सदस्यों के 2/3 बहुमत द्वारा पारित लोकसभा के एक प्रस्ताव द्वारा। B by a resolution of the Lok Sabha passed by a majority of all the member of the house, सदन के सभी सदस्यों के बहुमत से पारित लोकसभा के एक संकल्प द्वारा। C by president on the advice of the prime minister, प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति द्वारा। डी नन ऑफ दीज या इनमें से कोई नहीं। तो बताइए जो स्पीकर होता है लोकसभा के स्पीकर को कैसे हटाया जा सकता है? तो पहले क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? पहले क्वेश्चन का आंसर होगा option B by a resolution of the Lok Sabha passed by a majority of all the member of the house, सदन के सभी सदस्यों के बहुमत से पारित लोकसभा के एक संकल्प द्वारा। और ये किस आर्टिकल के अंतर्गत इसको कवर किया जाता है? इसको आर्टिकल 94 के अंतर्गत कवर किया जाता है, ठीक है। और ये सिंपल मेजोरिटी के द्वारा पास कर दिया जाता है। तो पहले क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option B by a resolution of the Lok Sabha passed by a majority of all the member of the house. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 2, the speaker of Lok Sabha can be removed from his office before the expiry of his term. Lok Sabha अध्यक्ष को उसके कार्यकाल के समाप्ति से पहले उसके पद से हटाया जा सकता है। तो किस विधि के द्वारा या कैसे जो स्पीकर ऑफ द लोकसभा होता है उसको हटाया जा सकता है, ये आपसे पूछ रहा है। आपके ऑप्शन हैं A by the president on the recommendation of the prime minister, प्रधानमंत्री की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा। B if the Lok Sabha passes a resolution to this effect, यदि लोकसभा इस आशय का प्रस्ताव पारित करता है। C if the Lok Sabha and the prime minister so decided, यदि लोकसभा और प्रधानमंत्री ऐसा निर्णय लेते हैं। D if both the house of parliament passes a resolution to this effect, यदि संसद के दोनों सदन इस आशय का प्रस्ताव पारित करते हैं।
तो दूसरे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option B, if the Lok Sabha passes a resolution to this effect. ठीक है, और क्या होता है, कैसे हटाया जाता है? जो सिंपल मेजोरिटी होता है, अगर लोकसभा में सिंपल मेजोरिटी से ये जो रेजोल्यूशन पास हो जाए तो लोकसभा के स्पीकर को हटा दिया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number third, the speaker of the Lok Sabha can be removed by. Lok Sabha अध्यक्ष को किसके द्वारा हटाया जा सकता है? आपके ऑप्शन हैं A, a resolution of the Lok Sabha passed by a majority of the member of the house, Lok Sabha का एक प्रस्ताव सदन के अधिकांश सदस्यों द्वारा पारित किया जाना। B, two third majority of the member of the house, सदन के सदस्यों का दो तिहाई बहुमत। C, order of the president, राष्ट्रपति का आदेश। D, a simple majority of the parliament, संसद का साधारण बहुमत। फिर से वही क्वेश्चन पूछा गया है कि लोकसभा के स्पीकर को कैसे हटाया जा सकता है। तो कैसे हटाते हैं, इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option A, a resolution of the Lok Sabha passed by a majority of the member of the house, simple majority के द्वारा उसको हटा दिया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number four, regarding the office of the Lok Sabha speaker, consider the following statement. First, he she hold the office during the pleasure of the president. Second, he she need not to be a member of the house at the time of his her election but has to become a member of the house within 6 months from the date of his her election. Third, if he she intended to resign, the letter of his resignation has to be addressed to the deputy speaker. Which of the statement given is are correct? Lok Sabha अध्यक्ष के कार्यकाल के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला, वह राष्ट्रपति की मर्जी तक पद पर धारण रहता है। दूसरा, उसे अपने चुनाव के समय सदन का सदस्य होना जरूरी नहीं है, लेकिन उसे अपने चुनाव की तारीख से छह महीने के भीतर सदन का सदस्य बनना होगा। तीसरा, यदि वह इस्तीफा देने का इरादा रखता है तो उसके इस्तीफे का पत्र उपाध्यक्ष को संबोधित करना होगा। तो ऊपर दिए कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो आपको बताना है कि इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। इस टाइप के स्टेटमेंट्स वाले क्वेश्चंस को आप कम से कम तीन से चार बार रीड कर लिया कीजिए, जिससे कि आपको क्लियर हो जाए। कई बार एक वर्ड से उस पूरे के पूरे स्टेटमेंट की मीनिंग बदल जाती है, तो बहुत ही ध्यान से स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस को सॉल्व किया जाता है। तो चौथे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा बताइए, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है? जो पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि ही शो ही और she hold the office during the pleasure of the president, नहीं, ये गलत है। इसको सिंपल मेजोरिटी के द्वारा किसी भी टाइम पे हटाया जा सकता है। तो पहला स्टेटमेंट तो गलत हो जाता है। अब दूसरा स्टेटमेंट क्या कह रहा है कि he she need to be a member of the house at the time of his her election but has to become a member of the house within six month from the date of his her election. तो इसको क्या जरूरी होता है कि वो मेंबर ऑफ द हाउस बने, ये भी गलत स्टेटमेंट है, ठीक है। और विद इन सिक्स मंथ उसको किसी न किसी मेंबर ऑफ द हाउस बनना जरूरी है, ये गलत स्टेटमेंट है, ठीक है। तीसरा स्टेटमेंट क्या है कि if he she intend to resign the letter of his her resignation has to be addressed to the deputy speaker. ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि जो लोकसभा के जो स्पीकर होते हैं वो अपना रेजिग्नेशन लेटर डेप्यूटी स्पीकर को संबोधित करते हैं या उन्हें देते हैं। तो इसमें सिर्फ तीसरा स्टेटमेंट सही है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ओनली थ्री, ऑप्शन बी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number five, which one of the following statement regarding the office of the speaker is correct? अध्यक्ष के कार्यकाल के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? आपके ऑप्शन हैं A, he holds office during the pleasure of the president, वह राष्ट्रपति की मर्जी तक पद पर रहता है। B, he need not to be a member of the house at the time of his election but has to become a member of the house within six month from the date of his election. उसे अपने चुनाव के समय सदन का सदस्य होने की जरूरत नहीं है, लेकिन अपने चुनाव की तारीख की छह महीने के भीतर सदन का सदस्य बनना होगा। C, he loses his office if he if the house is dissolved before the end of his normal tenure. यदि सदन अपने सामान्य कार्यकाल के अंत से पहले भंग हो जाता है तो अपना पद खो देता है। D, if he intend to resign the letter of his resignation is to be addressed to the deputy speaker. यदि वह इस्तीफा देने का इरादा रखता है तो उसके इस्तीफे का पत्र उपाध्यक्ष को संबोधित किया जाना चाहिए। तो इसमें से जो कथन सही है वो आपको बताना है कि कौन सा सही है। तो देखो जो डी स्टेटमेंट है कि if he intend to resign the letter of his resignation is to be address to deputy speaker, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है और आपको सही ही बताना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा पांचवे का? ऑप्शन डी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number six, consider following statement. First, the speaker of the legislative assembly shall vacate his her office if he she cease to be a member of the assembly. Second, whenever the legislative assembly is dissolved, the speaker shall vacate his her office immediately. Which of the statement given is are correct? निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला, यदि विधानसभा का अध्यक्ष विधानसभा का सदस्य नहीं रह जाता है तो उसे अपना पद खाली कर देना होगा। दूसरा, जब भी विधानसभा भंग हो तो अध्यक्ष को अपना कार्यकाल तुरंत खाली कर देना होगा। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा सही है ये आपको बताना है। तो बताइए कि इसमें से कौन सा कथन सही है।
बताइए। तो इसमें जो पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि the speaker of the legislative assembly shall vacate his her office if he she cease to be a member of the assembly. तो ये स्टेटमेंट इसका सही है, ठीक है, ये स्टेटमेंट इसका सही है। अब वो किन किन कंडीशन में अपने सीट को वैकेट कर सकता है, उसकी तीन चार कंडीशंस हैं, तो ये देख लेते हैं। पहला कंडीशन क्या है कि if he cease to be a member of the assembly, तब उसको अपनी सीट वैकेट करनी पड़ेगी। दूसरा, if he resign by writing to the deputy speaker, तो उसकी सीट वैकेट हो जाती है। और तीसरा क्या, if he is removed by a resolution passed by a majority, तो भी उसकी सीट वैकेट हो जाती है, ठीक है। तो तीन कारणों से इसकी सीट वैकेट होती है। तो इस तरीके से दूसरा स्टेटमेंट गलत हो जा रहा है, पहला स्टेटमेंट इसका सही है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, वन ओनली, ऑप्शन ए। देखिए इसका आंसर होगा ऑप्शन ए वन ओनली। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number seven, who is generally appointed as a pro tem speaker? आमतौर पर प्रोटेम स्पीकर के रूप में किसे नियुक्त किया जाता है? आपके ऑप्शन है A the speaker of the outgoing Lok Sabha, निर्वर्तमान लोकसभा के अध्यक्ष, B the deputy speaker of the outgoing Lok Sabha, उप निर्वर्तमान लोकसभा अध्यक्ष, C one of the senior most member of the newly elected Lok Sabha, नवनिर्वाचित लोकसभा के सबसे वरिष्ठ सदस्यों में से एक, D the leader of the opposition party in the outgoing Lok Sabha, नवनिर्माण नवनिर्मित लोकसभा में विपक्ष दल के नेता। तो बताइए प्रोटेम स्पीकर किसको अपॉइंट किया जाता है? तो सातवें का आंसर क्या हो जाएगा? Option C one of the senior most member of the newly elected Lok Sabha, नवनिर्वाचित लोकसभा के सबसे वरिष्ठ सदस्यों में से कोई एक। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number eight, the function of the pro tem speaker is to, pro tem speaker का कार्य है, आपके ऑप्शन है A conduct the proceeding of the house in the absence of the speaker, अध्यक्ष की अनुपस्थिति में सदन की कार्यवाही का संचालन करना, B administer oath to member, सदस्यों को शपथ दिलाना, C officiate as a speaker when the speaker is unlikely to be elected, जब अध्यक्ष के निर्वाचित होने की संभावना न हो तो अध्यक्ष के रूप में कार्य करना, D only check if the election certificate of the member are in order, केवल यह जांचे कि सदस्यों के चुनाव प्रमाण पत्र क्रम में है या नहीं। तो बताइए क्या इसका फंक्शन होता है प्रोटेम स्पीकर का, आपको ये बताना है। तो इसका सबसे बड़ा कार्य क्या होता है कि administer oath to the member, सदस्यों को शपथ दिलाने का काम जो करता है वो प्रोटेम स्पीकर ही करते हैं। तो आठवें का आंसर क्या हो जाएगा? Option B.
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number nine, the speaker of the Lok Sabha makes use of his casting vote only. Lok Sabha अध्यक्ष अपने निर्णायक मत का ही प्रयोग करता है, तो किस टाइम पे वो अपने कास्टिंग वोट करते हैं ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन हैं A to save the existing government, मौजूदा सरकार को बचाने के लिए, B in case of constitutional amendment, संवैधानिक संशोधन के मामले में, C in case of emergency, आपातकालीन स्थिति में, D in case of tie when vote are equally divided, बराबरी की स्थिति में जब वोट समान रूप से विभाजित हो। तो नवे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option D in case of tie when votes are equally divided. तो नाइन्थ का आंसर क्या हो जाएगा? Option D. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number ten, which one of the following articles of the constitution provides that the speaker shall have and exercise a casting vote in the case of an equality of vote? संविधान के निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद यह प्रावधान करता है कि वोटों की समानता की स्थिति में अध्यक्ष के पास निर्णायक वोट होगा और वह उसका प्रयोग करेगा? आपके ऑप्शंस हैं A article 99, B article 103, C article 100 या डी आर्टिकल 102। तो कौन सा आर्टिकल है जिसके थ्रू जो अध्यक्ष होता है वो अपना निर्णायक वोट देता है, ये आपको बताना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी आर्टिकल 100। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 11, who was the first speaker of Lok Sabha? Lok Sabha के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? आपके ऑप्शन हैं A Mavalankar, B Hukum Singh, C B D Jatti, D V V Giri. तो ग्यारहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? बहुत इजी क्वेश्चन है, इसका आंसर होगा G V Mavalankar, option A. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 12, the first speaker against whom a motion of no confidence was moved in the Lok Sabha. प्रथम अध्यक्ष जिसके विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया वह थे। आपके ऑप्शन हैं A B R Jakhar, B G V Mavalankar, C Hukum Singh, D K S H Hegde. तो बारहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option B G V Mavalankar. ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 13, the first female speaker of Lok Sabha is. Lok Sabha की प्रथम महिला अध्यक्ष हैं। आपके ऑप्शन हैं A Vijay Lakshmi Pandit, B Sucheta Kripalani, C Tarkeshwari Sinha, D Meira Kumar. तो तेरहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी मीरा कुमार। ठीक है, और उन्होंने कब से कब तक सर्व किया था लोकसभा में एज ए स्पीकर? 2009 से 2014 तक, जून 2009 टू जून 2014। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 14, present Lok Sabha deputy speaker is, वर्तमान लोकसभा उपाध्यक्ष हैं। आपके ऑप्शन हैं A mister P M Syed, B mister Najma Heptulla, C mister G M C Balayogi या डी नन ऑफ दीज, इनमें से कोई नहीं। तो चौदहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा बताइए। तो अभी तक जो है हमारा कोई भी डेप्यूटी स्पीकर नहीं चुना गया है, ये पोस्ट अभी तक वैकेंट है, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option D none of these. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 15, in case the deputy speaker is presiding the Lok Sabha he has right to, यदि उपाध्यक्ष लोकसभा की अध्यक्षता कर रहा है तो उसे यह अधिकार है। आपके ऑप्शन हैं A take part in its deliberation, इसके विचार विमर्श में भाग लें। B vote on any proposition before the house as a member, सदस्य के रूप में सदन के समक्ष किसी भी प्रस्ताव पर मतदान करना। C vote in the event of equality of vote, vote बराबर होने की स्थिति में वोट करना। D no right to preside a joint sitting of the house of parliament in case the speaker is absent, अध्यक्ष के अनुपस्थिति होने की स्थिति में संसद भवन की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करने का कोई अधिकार नहीं है। तो इसमें से कौन सा ड्यूटी है या कौन सा ऐसा काम है जो डेप्यूटी स्पीकर करता है, ये आपको बताना है। तो पंद्रहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर होगा vote in the event of equality of vote, vote के बराबरी होने की स्थिति में वो अपना वोट देता है, ठीक है। तो पंद्रहवें का आंसर क्या हो जाएगा? Option C. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 16, who among the following was the first tribal speaker of Lok Sabha? निम्नलिखित में से कौन लोकसभा के पहले आदिवासी अध्यक्ष थे? आपके ऑप्शन हैं A G V Mavalankar, B G M C Joshi, C Manohar Joshi, D P A Sangma. तो सोलहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option D P A Sangma जो थे पहले ट्राइबल स्पीकर थे लोकसभा के। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 17, the Lok Sabha secretariat comes under the direct control of the, Lok Sabha सचिवालय किसके सीधे नियंत्रण में आता है? आपके ऑप्शन है A union home minister, B ministry of parliamentary affair, C prime minister, D speaker of Lok Sabha. तो जो लोकसभा के सेक्रेटेरिएट हैं वो किसके कंट्रोल में रहते हैं ये आपको बताना है। सत्रहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Speaker of the Lok Sabha, ठीक है, लोकसभा अध्यक्ष के अंतर्गत लोकसभा सेक्रेटेरिएट काम करते हैं। तो D is the right answer.
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 18, the Lok Sabha secretariat comes under the direct supervision of. Lok Sabha सचिवालय किसके प्रत्यक्ष पर्यवेक्षण में आता है? आपके ऑप्शन हैं A ministry of home affair, B ministry of parliamentary affair, C president of India, D Lok Sabha speaker. तो 18वें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option D Lok Sabha speaker. Next question, question number 19, which of the following is not a true statement about the attorney general of India? Bharat के अटॉर्नी जनरल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? आपके ऑप्शन हैं A he is not a member of the cabinet, वह कैबिनेट का सदस्य नहीं है। B he has the right to speak in the house of the parliament, उसे संसद के सदनों में बोलने का अधिकार है। C he has a right to vote in the parliament, उसे संसद में वोट देने का अधिकार है। D none of the above, ये उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसमें से कौन सा जो स्टेटमेंट है वो सही नहीं है, ये आपको बताना है अटॉर्नी जनरल के बारे में। तो उन्नीसवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? He has a right to vote in the parliament, ठीक है, ये गलत स्टेटमेंट है, ठीक है, ये सही नहीं है, ठीक है, उसको राइट नहीं है पार्लियामेंट में वोट देने का। बाकी जो ऊपर के दोनों स्टेटमेंट है वो सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 20, in the case of election to the Lok Sabha the amount of security deposit by general category candidate and S C S T category candidate respectively is. Lok Sabha चुनाव के मामले में सामान्य श्रेणी के उम्मीदवारों और एस सी एस टी श्रेणी के उम्मीदवारों द्वारा जमा की गई सुरक्षा राशि क्रमशः कितनी है? आपके ऑप्शंस हैं rupees twenty five thousand and twelve thousand five hundred, B ten thousand और two thousand five hundred, C ten thousand and five thousand, D fifteen thousand and seven thousand five hundred. तो आपको बताना है कि कितना अमाउंट डिपॉजिट करते हैं अगर कोई लोकसभा का इलेक्शन लड़ने के लिए जाता है। तो 20वें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? इसमें जो जनरल कैटेगरी के लोग होते हैं वो 25,000 जमा करते हैं और एस सी एस टी लोग 12,500 जमा करते हैं। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए 25,000 और 12,500। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 21, the attorney general of India is appointed by. Bharat के अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? आपके ऑप्शन हैं A the law minister, B the president of India, C the speaker of the Lok Sabha, D the prime minister, E none of the above या more than one of the above. Twenty first question का आंसर क्या हो जाएगा? Option B the president of India. Attorney general को प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 22, at which of the following stages general discussion on a bill takes place in the Lok Sabha? Lok Sabha में किसी विधेयक पर सामान्य चर्चा निम्नलिखित में से किस चरण में होती है? आपके ऑप्शन हैं A during introduction of the bill, B during second reading, C during report stage, D during third reading. तो हम लोग को बताना है कि जो जनरल डिस्कशन होता है किसी बिल पे वो कौन सी स्टेज पे स्टार्ट होती है। तो 22वें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर होगा option B during second reading, दूसरे वाचन के दौरान। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 23, which of the following are exclusive power of the Lok Sabha in comparison to the Rajya Sabha? First, a money finance bill can be introduced only in the house of the people. B, regarding the rejection or amendment of money bill. Third, the accountability of Council of Minister. Fourth, concerning the creation of one of the more All India services. Select the correct answer from the code given below. निम्नलिखित में से कौन सी राज्यसभा की तुलना में लोकसभा की विशिष्ट शक्तियां हैं? पहला, धन वित्त विधेयक केवल लोकसभा में ही पेश किया जा सकता है। दूसरा, धन विधेयक की अस्वीकृति या संशोधन के संबंध में। तीसरा, मंत्रिपरिषद की जवाबदेही। चौथा, एक या अधिक अखिल भारतीय सेवाओं के सृजन के संबंध में। तो इसमें से कौन सा सही है वो आपको बताना है लोकसभा के में। लोकसभा की पावर ज्यादा होती है राज्यसभा से। तो 23वें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा बताइए? 23वें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? देखिए, जो पहला स्टेटमेंट है कि अ मनी और finance bill can be introduce only in the house of the people, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है क्योंकि ये सिर्फ लोकसभा में ही इंट्रोड्यूस किया जाता है। दूसरा स्टेटमेंट क्या है? The rejection regarding the rejection और अमेंडमेंट ऑफ मनी बिल, ये भी बिल्कुल सही है। और तीसरा क्या कह रहा है? The accountability of council of minister, ये भी बिल्कुल सही। लेकिन जो हमारी ऑल इंडिया सर्विसेज का जो सृजन होता है या जो क्रिएशन होता है वो राज्यसभा से होता है, ना कि लोकसभा से। तो चौथा स्टेटमेंट तो गलत है, बाकी ऊपर तीनों के तीनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो first, second and third is the correct. तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी देखिए, first, second and third, B is the right answer. Next question, question number 24, which of the following is not correct? First, each money bill is finance bill. Second, each finance bill is not a money bill. Third, finance bill can be introduced in Lok Sabha only. Fourth, finance bill is presided by the president. Fifth, Rajya Sabha can detain the finance bill for 14 days. Sixth, president cannot refuse to sign on finance bill. Seventh, Rajya Sabha can amend the finance bill. Eighth, on deadlock on finance bill joint sitting can be. तो निम्नलिखित में कौन सा सही नहीं है ये आपको बताना है, ठीक है।
प्रत्येक धन विधेयक वित्त विधेयक है। दूसरा, प्रत्येक वित्त विधेयक धन विधेयक नहीं है। तीसरा, वित्त विधेयक केवल लोकसभा में ही पेश किया जा सकता है। चौथा, वित्त विधेयक राष्ट्रपति द्वारा हस्ताक्षरित होता है। पांचवा, राज्यसभा वित्त विधेयक को चौदह दिनों तक रोक सकता है। छठा, राष्ट्रपति वित्त विधेयक पर हस्ताक्षर करने से इनकार नहीं कर सकता है। सातवां, राज्यसभा वित्त विधेयक में संशोधन कर सकती है। और आठवां, फाइनेंस बिल पर गतिरोध पर हो सकता है संयुक्त सत्र। तो संयुक्त सत्र की मीटिंग जब फाइनेंस बिल पर गतिरोध होता है तब बैठाई जा सकती है। तो आपको बताना है कि इसमें से कौन सा करेक्ट नहीं है, ये आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। तो देखिए, जो पांचवा स्टेटमेंट कह रहा है कि Rajya Sabha can detain the finance bill for fourteen day, ये गलत स्टेटमेंट है, ठीक है, ये स्टेटमेंट गलत है। और छठा स्टेटमेंट कह रहा है कि president can not refuse to sign on finance bill, ये भी स्टेटमेंट गलत है। बाकी जो सारे स्टेटमेंट हैं वो स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो पांचवा और छठा जो स्टेटमेंट ये गलत है, बाकी सारे के सारे स्टेटमेंट सही है। तो इस तरीके से ऑप्शन बी देखिए, पांचवा और छठा, तो चौबीसवें का आंसर क्या हो जाएगा? Option B. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number twenty five, the money bill is defined in which article of the constitution of India? धन विधेयक को भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में परिभाषित किया गया है? आपके ऑप्शन हैं A article 109, B article 110, C article 111, D article 112। तो मनी बिल को किस आर्टिकल में बताया गया है? इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आर्टिकल 110, अनुच्छेद 110 में मनी बिल के बारे में बताया गया है। तो आज की हमने सेट ऑफ 25 क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लिया है। अगर आप सभी को ये सीरीज अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को KarmVeer IAS को। और मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप अपने फीडबैक भी जरूर शेयर कीजिए, जिससे कि आगामी जो भी लेक्चर्स हों वो और भी क्वालिटी लेक्चर्स बने आप सभी के लिए और आप उसका अच्छे से फ़ायदा ले सकें और अपने एग्जाम्स को अच्छे से क्रैक कर पाएँ। Thank you, thank you for watching.